भू माफियाओं का गड़ बन चुका दर्भंगा अब शहर की शांती विवस्था के लिए बरा खत्रा बन गया है इसके लिए ना कोई शासन है और ना परशासन तभी तो रविवार को कादिराबाद चौक के पास अपराधियों ने अंधा दूंद गोलिया बरसा दी जिसमें तीन व्यक्ती छोटू यादव तरुन पासवान और नवल कुमार ठाकुर घायल हो गए तरुन पासवान के आख के पास गोली लगी है तो नवल को जांग में हालाकि अच्छी बात ये है कि दोनों की ही जान खत्रे से बाहर है और एक का इलाज फिलाल डियम सीच में चल रह है गोली बारी के बाद अचानक कुछ देर के लिए स्थिती तनाव पुण्ण हो गई बताया जा रहा है कि भीर ने अपराधियों में से ही एक की मौके पर पिटाई कर दी जिसके बाद मामले की गंभीरता को देखते हुए खोद इससपी अवकाश कुमार सिटी इसपी डिय संख्या में पुलिस बल घटना अस्थल पर पहुँचकर इस्थिती को काबू करने में जुट गई प्राप्त जानकारी के अनुसार या पूरा मामला जमीनी विवाद का है लेकिन अस्थानिये लोग अभी भी कुछ भी कहने से बच रहे हैं जैसे घर से लोग गोली बारी क आरोप लगा रहे थे वहां से पुलिस ने तीन महिला और एक युवक को हिरासत में लिया है किसने गोली चलाई कितने लोग थे क्या कारण था इस पर कोई भी पूष्ट जानकारी नहीं मिल पाई है लेकिन इतना जरूर है कि पुलिस के आला अधिकारियों की तत्परता से इस घटना को दूसरा रंग रूप देने वालों के मनसूबे पर पानी फिर गया है और अब इस्तिती पूरी तरहनी अंतरन में है आछ भी पॉलू करते पोलो को कादरबाद में करीब 10 गंटे पहले सुचना मिली थी फारिंग होने के बेक्ति जिसने संभाजी तोर पर गोली चलाई है उसको मार्पिट करने की भी सुचना मिली थी तब्स दाद सुचना पाकर स्थाना देख्ष आपर पहुंचे थी अलग सपोर्ट्स नेजे की हुद्द कुछ भी कहा नहीं जा सकता है जिनके बोली लगने की बात बताई गई है दोनों का इलाज चल रहा है यहां पर मामला इंट्रोल में है कि अपिल की लडाई है इसे को यह और रंज नहीं जा सकता नहीं है या पर अच्छे से मनाएं बाकि कोई भी चित्त रोती है कानूल अपने हाथ में ना ले हम लोग शुचना दे पुलीस के द्वारा तक्ताल उसका करवाई है सर घट्टा में कितने लोग सामिल थे लगा क्या जनकाडी मिल पारे इंट अभी इस पर तोर पर कुछ पाना मुश्किल है तीन से छे लोग बीच की बात यहां के लोग बता रहे हैं कि तीन से छे लोग दो से प्रहां की जब आगे अलोग संदान होगा बिल बतारियां भी फायरिंग कितने हुई है सर इस पर इस पर भी कुछ पाना आभी संभौ नहीं है उस लोग बताते हैं कुछ लोग बतारें चार राट युरॉन पांच राउन आएक बहुत से लोग पार आए गाई जरूराइं इस पर पर कुछ नहीं कह सकते हैं दो व्यक्ति ग्पार जरू अभी तो उनको इलाज के लिए भेजा गया है आगे करवाई हमें कि अपने अस्ता से मना रहे हैं उसमें कोई खलल ना पड़े वह अच्छे से लोग मना से को अभी हमारी प्राइटी एक बार यह कंट्रोल हो जाएगा उसके बाद आगे जो भी इसंदान होगा उसके बाद आ अभी है वहार से लोगा पर देश लोग रहने वाले एक बढ़ को आरोप यो अपरादी लोग है जो यहां पर आखर कर गोली चलाए ऐसा सुनुने में आ रहा है अच्छी कि जैसा मैंने पहले वी कहा प्रढ़ान चल रहा है वह जो भी बात हो हो कि लियर आज़ है थैंकि य जमिन हमीं के शारी, फता है कि यह जमिन को साहलाए कि शोपबरुनी के ती निया, इलाज प्रिमिन के ह इने पहर यह ज हुआ पहुएम कि शोफ़्णय महाँा आज जो लोग समिन स्य dêts ह strang reflect, नियुए सथी on the जो बच्चर सुपर है आज पिर उसने इस बात की सावित करती है और उसी को लेके भोली बारी हो रही है इसमें दो आदमी जो जीवन और मित्तु के एक आदमी को अपना इसका आख में गोली लेगी उसकी इसकी गंभी रूप से गायल है हम लोग इस वरत प्रत्ने करेंगे कि प्रक्षितर है और जीला प्रसावसान से यह अनुरुत करेंगे और यह आगरा भी करेंगे कि जिन लोगों ने गोली बारी का काम किया जिन लोगों ने उन दुनों लोगों को गोली मारी है उनको सक्त सक्त 14 गंटे कैंटर में गिरफतारी करें और गिरफतारी करके कुछ इस्थानिये भी हैं कुछ बाहर के भी हैं अब कड़ाने के पुलिस उनसे इंट्रोगेट करी को तुम बालूम चले कि वह आखिर में है कहा है इस तरह लगता है कि पुजा पर कर समय था अज के पहला नौरात का दिन था तो आज पुलिस बेवस्ता जो थी सब पंडालों में बेवस्ती आज बहुत जगे खला स्यात्रा भी निकाले गए उसकी सुरक्षा को लेवी पुलिस बंदवा तुमा थी और ऐसे दीन और दीन दीन रहेंगे पुलिस फूजा में बेवस्त रहेंगे तब वो सांती फूलिस घटना को अंजाम देंगे उनका मकसद यही प्राफ है